हेलो स्टुडेंट्स देखो आज जो अभी नया चप्टर स्टार्ट करने वाले हैं वह है पजल टेस्ट ठीक है पजल टेस्ट देखो एस सिमिलर ही लगेगा आपको सिटिंग अरेजमेंट का बट उसमें ऐसा होता है देखो कि पजल टेस्ट में क्या होगा कुछ इंफॉर्म पर लो तो जैसा कि ऐसा कि कोई फाइव अलग परसन के बारे में इंफॉर्मेशन दी होगी उसमें बोला होगा कि हर कोई कोई अलग-अलग सिटी से बिलॉंग करता है एक इस सिटी से एक इस सिटी से ठीक है और इनका अलग-अलग प्रॉफेशन यह कोई इंजिनेर है कोई दॉक्टर को लॉयर है कोई डेंटिस्ट है कुछ भी ऐसा दे रखा है इन्हों ने ठीक है वालब फाइव परसंदी फाइव पर्शन की उनके सीटी दे रखी अलगलग सीटी से बिलॉंग करते हैं और उन्हीं five person के बारे में वापस बोला गया है कि उन five person के अलग-अलग profession यह है तो उसी के base पे अपने questions बनेंगे कि लिए तो उसमें क्या होगा उन्हों सब को relate करते हैं उन्हों ने कुछ ने कुछ clue दे रखे होंगे उसी clue के according अपने को उनको arrange करना है और चीज़े बतानी है कि कौन सा किस से relate करेगा अधो sitting arrangement में actual में उनको बैठाना था यहां पर कोई बिठाना नहीं यहां पर अलग-अलग belong करेंगे वही question उसी type करेगा statement दे रखेंगे उस statement से conclusion निकालके अपने को form करना पड़ेगा paragraph को solve करना पड़ेगा तो इसमें कुछ ज्यादा इतना कोई समझाने लाइक है नहीं question से start करते हैं ठीक है तो देखो मैंने question लिया है इसमें क्या बोला गया यह तो देखो बड़ा आसान सा question है इसने बोला गया है कि कुछ persons के लिए बोला है कि यह इसमें good है है ना मतलब बोला कि अच्छे है इस subject में ठीक है चलो तो देखो इसमें बात करिए a b c d e की ठीक है तो मैं person लेता हूँ a b c यहां पर लिख लेता हूँ a b c d e ठीक है अब subject कौन कौन सी है देखो बायो यह जिसे good और ऐसा पूछे ना कि यह चीज़ है तो देखो ऐसा कर सकते हूँ बायो कैमेस्ट्री फिजिक्स ठीक है दैन आपको बोला है history and mathematics के लिए यह बोला गया है अब क्या बोला है देखो जिसमें जो बोला है बोला a and b are good in biology and chemistry a and b दोनो biology में अच्छे है और chemistry में भी अच्छे है तो chemistry में भी टिक लगा दो के लिए ठीक है A and C are good in biology and physics A और C biology में अच्छा है तो A तो already अच्छा है बोल रखा था अब बोला कि physics में भी अच्छे है दोनों तो A और C दोनों physics में अच्छे होगे के लिए उसके बाद D के बारे में क्या बोला C, D, E are good in physics and history C, D, E तीनो physics और history में अच्छे है C, D, E history में भी तीनों अच्छे है एक, दो, तीनों यह अच्छे है ठीक है सर C और E is good in physics and mathematics C और E physics में तो already है और बोला कि mathematics में भी यह दोनों अच्छे है किलियर सर उसके बाद बोला D and B are good in chemistry and history D और B B already chemistry में है D भी chemistry में अच्छा है और history में भी दोनों अच्छे है तो history में इसका नहीं है तो इसका है बाकी आप cross माल दो बाकी में वो अच्छे नहीं है जिसके भी corresponding जो भी जाना है चला जाएगा तो बड़ा आसान देखो बन गया अब क्या बोला WHOO IS GOOD IN PHYSICS HISTRY AND MATHEMATICS BUT NOT IN BYOLOGY PHYSICS HISTRY OR MATHEMATICS तो यह तीनों में होना चाहिए यहाँ पर तो यह तीनों में यह भी हो सकता है last वाला भी second वाला भी last वाला BUT उसने बोला है NOT IN GOOD IN BYOLOGY BUT यह तो GOOD IN BYOLOGY है तो यह नहीं है तो आपका E आपका correct हो जाएगा, के लिए अगला बुला है, WHO is good in physics, history, mathematics, biology, physics, history, mathematics, biology, C, C आपका answer हो जाएगा, WHO is good in physics, chemistry, history, physics, chemistry, history, physics, chemistry, physics, chemistry, स्ट्री, फिजिक, कैमेश्ट्री, इसके लाओट होता है, तो यह आपका answer था, ठीके तो इह आपको, इससे solve करके puzzle को solve करके उसने जो जो information given थी उसी के according मैंने solve करके answer निकाल दिया के लिए चलो अगला question read the given information carefully and answer the question that following इसने बोला है किस किस के लिए बोला है रतन एक बार पढ़ ले पर चलो इन चारों के बारे में बोला है our brothers of Rathi, Sangeeta, Pooja और Saroj not necessary in order मतलब इस order में नहीं है उसने बोला each boy has one sister मतलब हर बच्चे हर लड़के की एक sister ही है ठीक है किसी की दो sisters इसमें नहीं है the name of brother and sister are don't been gained with the same letter मतलब बोला है कि कोई भी दो brother और sister हुए तो मतलब जैसे मेरा पास चार है ठीक है रतन ठीक है इसको ले ले लेता हूँ रतन, अनील, पिंकु, ग्वारा ठीक है ये तो ये ओगे boys के लिए और girls में क्या हुई कौन कौन है तिनो जिसके sister है राखी, संगीता, पूजा, देन सरोच तो इसने पहला statement ये दिया है कि brother and sister do not begin with the same letter मतलब रतन और राखी एक दूसरे के brother sister नहीं हो सकते देन पिंकु एंड पूजा एक दूसरे के brother sister नहीं हो सकते ये इसने statement दिये है ठीक है रतन और राखी एक मतलब यह हो गया राखी पे सि मैं लिख सका यहां पर लिख लेता हूँ मैं राकी अनील गारव यहां पर लिख लेता हूँ मैं यह तो रतन अनील पिंकु गारव था यह राखी imagen संगी या अ सेश पर कर देन संगीता पूजा और सरोच के लिए लिए दो है ना स essay पर और सरोज ठीक है तो यह आपका संगीता है से लिख लेता हूं यूजा और सरोज ऐसे यह है अब इसने क्या बोला है मैं सब बूस्ट टेबल बनाना चाहूं ता आप टेबल भी फॉर्म कर सकते हूं अब क्या बोला इसने बोला कि ब्रदर सिष्टम सेम तो मतलब देखो राकी की सरोज तो सिष्टर राकी नहीं हो सकती इससेमिलरल विख कि सिष्टर स्वरी . पिंकु की सिष्टर पुजा नहीं हो सकती बाकी कोई भी हो सकती यह चलों और क्या मτι बोला पिंखो और गोर्व के लिए बोलिख ठीक है, Pinku लेकी और गौरग लेए बोला हैं कि Saroj और Sangeita के ब्रदर नहीं है, तो जो मालब ये दोनों Pinku के लिए भी नहीं है, ये दोनों गौरग के ली照. crec ही तो रतन ही Pinku की sister होगी और ये खतम होगया, Saroj is not the sister of Ratan, अब देखो जब रतन की sister fix, मतलब रतन किस की sister है, पिंकू की sister fix हो गया, तो बाकी की sister होगी नहीं, ठीक है, एक की एक ही है, चलो sir, इसको भी cross कर देखे, ठीक है, अब अगला statement, सरोज is the not ratan sister, सरोज रतन की sister नहीं है, तो रतन की यहां से गई, अब बताओ सरोज के लिए एक ह की sister होगी, के लिए, वैसे के वैसे मैं देखूंगा, गौरव, गौरव के लिए भी एक ही option बच्छा है, आपका गौरव के लिए भी क्या है, पूजा बच्छी है, तो यह दोनों cross हो गए, अब संगीता के लिए गरबर हो गए, दो जने बच्छी है, सरोज is the not the sister of ratan, रतन sister, Dan, Pinku and Gaurav are not so then, क्या mistake होई कोई, दोनों के लिए एक ही बचा, ऐसा नहीं होना ची, ऐसा नहीं होना ची, ऐसा नहीं होना ची, दो मेंटों को इसको में वापस एक बार स्वाल करते हैं, वापस कुछ कहीं नहीं कहीं, अपने ने mistake करिया तो, पहला statement क्या बोला है, each voice, brother and sister not begin with the same letter, तो रतन की राखी नहीं हो सकती, sister, sorry, रतन की राखी sister नहीं हो सकती, then, एक और था, Pinku की पुजा sister नहीं हो सकती, ये दोनों गए, ठीक, उसके बाद बोला है, Pinku and Guarav are not Saroz or Sangeeta, सरोज और Sangeeta के Pinku और Guarav दोनों इब्रदर नहीं, ये दोनों गए, अब Pinku की लिए अक्यला बचाए रतन तो रतन इसकी sister होगी, ठीक है, sorry, राखी इसकी sister होगी, then, ये राखी इसकी already sister होगी, तो अनील की भी नहीं होगी, Guarav की भी नहीं होगी, के लिए यह ठीक है यहां तक तो चलो उसके बाद अब देखो गौरब के लिए एक यू आप्शन बचा पूजा तो पूजा उसके सिश्टर होगी तो पूजा किसी की भी वापस सिश्टर नहीं हो सकती अगला क्या बोला है सरोज इस नौड रतन सिश्टर सरोज रतन की सिश् रतन राखी तन संगीता एकगा राखी तो आई नहीं सकता ना संगीता के लिए देन आपका अनील का क्या है सरोज ठीक है पिंकु का क्या है रतन राख़ी के लिए देन गौरब का आपका लास्ट बना आया поряд पूजार अब क्या पूछा लंदे मिर्दं जिस्टर को तो देख लो नहीं। फिर खूंजा उन्व यकी बार्दी किर कर लिए बाकी इजी क्वेशन तो आसान से कुश्षन इह बन जायेगा। चलो, next question, next question क्या बोला है, read the following information carefully, answer the question given below, there are five men, इसके questions आगे दे रखाए ना, इसने बोला है कि पाँच आदमी है, A, B, C, D और E, पाँच आदमी है, and six women है, यह तो आपका men हो गए, और women कितने होगी, six, P, Q, R, S, T, U, ठीक है, यह women होगी, अब इसने क्या बोला है, अलग-अलग का profession बोला है, इसने बोला है कि A, B, and R, आप advocate, A, B, and R, यह तीनों क्या है, advocate है, ठीक है, उसके बाद क्या बोला, लॉयर जो भी advocate, वकील है यह, CD, P, Q, S, CD, P, Q, S, मतलब पाँच जनों को उन्हेंने बोला है, डॉक्टर है, अब बचे क्या-क्या है, A, B, C, D आ गया, E बचा, ठीक है, P, Q, R, S आ गया, T बचा, U बचा, तो तीन, तीन, छे ज्यादा होगे ना, छे और पाँच, छे और पाँच, छे और पाँच, अच्छा, छे और पाँच, तो यह बचे हुए क्या है, आपके teacher से, के लिए अब देखो, अब क्या बोला, उसने बोला है कि, some of team are to be selected amongst these five eleven persons, ठीक है, कुछ team select की जाती है, ठीक है, उसके बाद उसने यह बोला है कि, उन eleven persons के बीच में, और condition क्या क्या है, उसने बोला है कि, A, P, U have to be together, मतलब A आएगा, तो उसके साथ P भी आएगा, उसके साथ U भी आएगा, मतलब यह तीनो साथ में आएगे, मतलब ऐसा नहीं है कि, A आया, और P और U नहीं लिए, तीनो को आपको लेना ही पड़ेगा, कि लिए, बी कैनोट गो विथ D और R, मतलब बोला है कि, B और D साथ में नहीं आएगे, कि लिए, similarly, उसने बोला है कि, B और R भी साथ में नहीं आएगे, दोनों दोनों साथ में नहीं, मतलब B न तो R के साथ जाएगा, न D के साथ, कि लिए, E and Q have been together, E और Q दोनों साथ में आएगे, ठीक है सर, C and T go together, C और T साथ में जाएगे वापस, कि लिए सर, D और P cannot go together, D और P एक दूसरे के साथ नहीं जाएगा, कि लिए सर, C cannot go with Q, C और Q साथ में नहीं जाएगे, इत्ते से इसने बोले हैं, कि लिए यह स्टेटमेंट्स बोला है, अब देखो questions देखते हैं, यह direction, consist of two advocate mail, कि लिए, तो इसने बोलाई कि दो advocate mail होना ची, अब देखो यह और एक question, बड़ा परिशान करने वाला होगा, इसको मैं थोड़ो असर, इसको मैं कोई काम करना पड़ेगा, इसको एना, add to resource library करता हूँ, यह मेरे को information सब चाहिएगी, इस question के साथ साथ, इसको मैं copy मारता हूँ, इसको मैं उड़ा देता हूँ, ठीके, एक बार जो भी given था, इसको उड़ा दिया, यह वब दिश्वस्थ लाइबरी से लिए, इसको मैं थोड़ा सा, हलका सा, छोटे के लिए, छोटे लैटर में यह चोटे से, इनको थोड़ा सा, छोड़ा कर देते हैं, कि लिए, यह आगया इसका, इसको मैं इदार रख लेदा, अब एक एक करके question solve कर लेते हैं, क्योंकि एक्चल्ब जो information है, वो तो अभी question में चाहिए, आपको visible है कि मैं check कर लेता हूँ, ठीक है, हो जाएगा visible तो, यह लिए, अब बोलाए, team consist of two male advocate, ठीक है, अब देखो, male में A, B, C, D है, और उसने बोलाए कि दो advocate आने चाहिए, तो देखो, male के advocate तो दो ही है, तो मतलब A और B, दोनों आएंगे ही, के लिए, A और B लेने हैं अपने को, ठीक है, और two lady doctor और one teacher, ठीक है, अब देखो, A आ गया, तो इसके साथ fix है कि P और U आना है, तो P और U तो आपको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि A अल्रेडी आ चुका है, तो P और U उसके साथ आए गई, ठीक है, टपकी ही जाएगा, तो A, P, U, अब B के साथ कोड़ condition है क्या, B के साथ कोई compulsory लेना है क्या, ऐसा कुछ नहीं दे रखा है, ठीक है, अब बताओ P और U कौन है, P तो आपका डॉक्टर हो गया, U आपका teacher आ गया, एक डॉक्टर लेडी भी आ गयी है, और एक teacher भी मिल गया है, अब एक डॉक्टर लेडी और बच्ची है, अब देखो B के साथ D आएगा नि, और कौन न आएगा, P आगया तो D आएगा नि, P का भी सहह है, P भी नहीं आएगा, अब C आगया तो Q नहीं आएगा, इंखो एक और लेना है, अब देखो AP, AB, P, U, एक Q है, एक S है, S आ सकता है किया इसमें देखो बट इसमें कौन सा लेना है लेडी डॉक्टर लेनी न तो ये दोनों तो आएंगे नि लेडी डॉक्टर में आपका अब आपके पास option बचा है P, Q और S ये तीन P तो अलड़ी ले चुके हो Q और S बचा अब Q और S के साथ देखो कुछ condition है क्या Q और S के साथ Q और S के साथ कुछ condition यहाँ पर, या तो Q आएगा या फिर S आएगा, दोनों मैंसे एक आएगा ठीक है अब देखो कुछ condition कहीं फस रही है क्या अपने C के साथ T, D के साथ P C आएगा तो Q नहीं आएगा S भी आ सकता है, Q भी आ सकता है इसमें दो S और Q दोनों ही आ सकते हैं इस टीम टू मेल और एडवोकेट तो मेल आगए आपके फिर टू लेडी डॉक्टर, लेडी डॉक्टर में APUU में टीचर आगए आपका P बचा, P आ गया आपका Q और S में से अब आएगा Q और S में से तो कुछ कंडिशन थी क्या Q और S की पीछे देखते एक बार कुछ कंडिशन क्यू E and Q is go together APU, B cannot go अच्छा चाज़ रहे, ठीक है ठीक है बड़ा अब देखो आपको, इसने एक बोला है था कि Q लोगे तो आपको E को भी लेना पड़ेगा बड़ अपने E की तो restriction है Q आएगा तो E भी आएगा तो Q अपन ले नहीं पाएंगे तो अपने पास बचा क्या option E तो आप क्या ले पाओगे APU then S APU ABPU S ठीक है थोड़ा अच्छा सा question है ना वालब यह आपको लेनी पड़ेगी तो यह आपका पहला question का solution हो गया ठीक है यह first question हो गया के लिए चलब अगला question देखते यार यह तो भारी भर का मुकाम हो गया बड़ा लंबा question हो जाएगा अगला question देखते है इसको मैं copy कर लेता हूँ एक हो गया यह question हो गया दूसरा हो जाएगा तीन वार है तीसरा चौता एक होगा ठीक है अब देखते हैं यहां से कर लेते होगा बाद में delete कर लेंगे ज्यादा होगा तो चलो इसमें देखो अब क्या बोला if the team member is consist of one advocate two doctor three teachers ठीक है three teachers मतलब E T यू आना ही है ठीक है तीन teacher इसने बोल दिये ठीक है C may not go with T ठीक है C आपका T के साथ मतलब C T के साथ नहीं जाए तो भी चलेगा आना यह बोला इसने तो C low या नहीं लो तो उससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है इसने बोला है C may not go with T मतलब T यहाँ पर बोला था C और T साथ में जाएगा पर ठीक है नहीं भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो E T U आगया E आया है तो E के साथ कौन आएगा Q जरूर आएगा तो E Q आगया ठीक है T, T के साथ C के में नॉट भी बोला है तो कोई दिक्कत नहीं यू आगया तो आपका P जरूर आएगा और A जरूर आएगा के लिए ठीक है तो यह बन गया A E P Q T U Q T U ठीक है यह बन गया बस हाना T के साथ C आया नहीं आ इसने कंपल से नहीं बोला तो यह आपका अगला देखो If Team consists of one male advocate one male doctor male doctor one male advocate and one lady doctor and two teachers then the member ठीक है तो इसने बोलाए कि दो teachers लेने एक male advocate लेना है तो male आपने पास दो है तो A और B मेंसे एक जना आएगा A और B आएगा एक तो A और B मेंसे आएगा ठीक है दूसरे में बोलाए कि एक male doctor चाहिए तो male doctor में C और D है तो दोनों मेंसे एक आएगा ठीक है उसके बाद एक lady doctor भी चाहिए तो P Q S मेंसे एक आएगा कि लिए उसके बाद क्या बोला इसने and to teacher में ठीक है तो E T U कि लिए इन मेंसे आपका दो जने आएगे अब क्या-क्या ले सकते वह देखो चलो अब देखो क्या-क्या possibility ले सकते इसने देखो A तीन में ले रखा है तो A A लोगे तो P भी लेना पड़ेगा U भी लेना पड़ेगा तीनों लेने पड़ेंगे A P U यह तीनों ही आएगे A लो लोगे तो B लोगे तो D नहीं आएगा ठीक है C लेना पड़ेगा C आएगा तो Q नहीं आएगा D R भी नहीं आएगा R कहां गया इसमें R तो अपने को एड़ोकेट में ही नहीं वो तो उपर चला गया या तो इसको देखो option से कर लेते ज्यादा सही रहेगा इसने बोला है A P T U C और T इसने साथ मेंपोला है C कास Mmm A C P T U A C P T U ठीक है A P U तो तो तुनों साथ में आगए है तो 1000 कहां तो एंक यहां से लेना था एंक यहां से लेना था दो 2 यहां से लेने थे तो 5 कह बनते दो लाश्ट वाले से आई वे तो किया दूसरा बोला A, P, T, Q, sorry, A, D, E, P, T, A, D, E, P, T, D और P साथ में नहीं आते हैं तो दूसरा option गया, कि लिए, D और P साथ में नहीं आ सकते हैं तो गया, यह तो D और P वाला, C और Q, C और Q साथ में नहीं आ सकते हैं तो यह भी गया option, तो A की option बच्चा, option A, correct, ज़्यादा हो सही लिएगा option से, वैसे इसमें बनना थोड़ा सा difficult हो जाएगा, के लिए, अगला question देखो इसमें, अगला question, if the team is consist of one advocate, three doctor, one male teacher and the member, and the members of a team are, ठीक है, इसने बोला है कि A advocate होना चाहिए, तो A, B, R में से एक जना होना चाहिए, A, B, और R में से, तो यहाँ पे A है, यहाँ पे R है, यहाँ पे R है, यहाँ पे R है, तो चार यह option होगे, A, B, R में से एक होना चाहिए, three doctors, यहाँ तो यहाँ से आपका एक होना चाहिए, ए पी यू नहीं नहीं गड़बर हुई इसने बोला है मेल टीचर वन मेल टीचर में तो ई है ई आएगा तो आपका पी भी आएगा और यू भी आएगा अच्छा ई के साथ नहीं सुर्ण ए के साथ नहीं ए आएगा ठीक है ठीक है ए जरूर आएगा तो ई यह उप्शन में बचे इन दोनों में इन दोनों में देखो तो ई डी क्यू तीनों सही है आर सही है एस और टी के बारे हम गोला है इ डी क्यू आर एक एस है एक टी है अब देखो किसके साथ क्या प्रॉब्लम बन देखो इन दोनों में है तो इन दोनों में चेक करूंगा अब देखो R, R का क्या problem है, अब देखो, E और Q साथ में नहीं, साथ में आएंगे, चलो, ठीके, E और Q साथ में आए हुए, C और Q साथ में नहीं हो सकते, D और P नहीं हो सकते हैं, D और P, D और P, T के साथ क्या problem है, T को देखना पड़ेगा यहां पर, थोड़ा से हर बोरिंग सा question है, बड़ यहां देखो, D, E, Q, R, T, D, E, Q, R, S, R, S, इसमें से, इसने, चार किसे बोलेते, इसमें से बोलेते न, तो आपका हो गया, Q, S, यहां से आगया, D, Q, S, नहीं, नहीं चलेगा, इसमें से चार लेने थे अपने को, चार लेने कितने लेने थे, तो सबोच, R अपन यहां से उपर से ले लेंगे, उपर से एक भी तो लेना ज़रूरी है, T के लिए बोला है, तो यह T नहीं होगा, फिर यह तीन लेने अपने को, तो आपका गया, D, Q, और S, R नहीं आएगा तो यह तो लुड़ा को पसंद आया होगा थीक है थो सा बौरिंग किसलन हो घो भी लग जा था फील हो रहा था ठीक है तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में थैंक यू सो मच